Hello YouTube, welcome to my channel visionary. तो जब भी मैं universe ये शब्द बोलता हूँ तो आपके मन में universe की कोई सुंदर पिक्चर आती होगी, लेकिन हमारा ये जो सुंदर universe है ये सुंदर होने के साथ-साथ काफ़ी मिस्टीरियस भी है। तो आज हम इसी सुंदर और मिस्टीरियस universe की कुछ स्पेस मिस्ट्रीज को डिस्कस करेंगे। Number one, the mysterious void. ये वॉइड अर्थ से लगभग 700 मिलियन लाइट ईयर्स दूर है। ये वॉइड लगभग 1.8 बिलियन लाइट ईयर्स में फैला हुआ है और यहाँ पे कुछ भी नहीं है। यहाँ पे लगभग 10,000 गैलेक्सीज होनी चाहिए और ये एक सुपरनोवा एक्सप्लोजन से बना है, यानी एक तार जब, तारा जब फटा था तब इसका निर्माण हुआ था। लेकिन यहाँ पे मिस्ट्री यह है कि चाहे कितना भी बड़ा सुपरनोवा एक्सप्लोजन हो जाए, इतना बड़ा वॉइड क्रिएट नहीं हो सकता। नंबर टू, 55 कैंक्री ई। यह प्लैनेट पूरा का पूरा डायमंड से बना है। जी हाँ, डायमंड से, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा कार्बन है और यहाँ का घनत्व यानी डेंसिटी भी बहुत ज़्यादा है। और ये तो हम सभी को पता है, जब कार्बन पे बहुत सारी डेंसिटी पड़ती है तो वो डायमंड्स में ब-, डायमंड्स बन जाते हैं। लेकिन ये सुन के आपको खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह तारा अर्थ से लगभग 40 लाइट ईयर्स दूर है। Number three, black holes. Black holes इस ब्रह्मांड की सबसे विचित्र चीज़ होते हैं। यह ब्लैक होल की सबसे पहली पिक्चर है जो नासा की एक सैटेलाइट ने खींची थी। ब्लैक होल्स के अंदर फिजिक्स के लॉज काम ही नहीं करते हैं।
ब्लैक होल्स को एक्सप्लेन करने के लिए तो बहुत सारी थ्योरीज हैं, लेकिन आज तक उन्हें ठीक से कोई भी कोई भी थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाई है। इसलिए ब्लैक होल्स आज भी अनडिफाइंड है। कुछ साइंटिस्ट की थ्योरी कहती हैं कि ब्लैक होल टाइमलेस है, यानी कि ब्लैक होल में टाइम एग्जिस्ट नहीं करता है। तो कुछ की थ्योरी ऐसा कहती हैं कि ब्लैक होल में जाते ही हम किसी और डायमेंशन में ही पहुँच जाएँगे। लेकिन ब्लैक होल के बारे में सटीक अंदाज़ा किसी के पास भी नहीं है। नंबर फोर, डार्क एनर्जी और डार्क मैटर। डार्क मैटर सबसे विचित्र चीज़ है इस ब्रह्मांड की। बरसों से हमें यही लगता था इलेक्ट्रॉन्स, न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स का ही यह ब्रह्मांड बना है, लेकिन इस साइंस ने बहुत तरक्की की है और अब हमें यह पता है कि हम ये जो सूरज, चाँद, तारे, ये प्लैनेट्स, एस्टेरॉइड्स, मीटरॉइड्स और ये इन्फिनाइट स्पेस जो देखते हैं, ये तो इस ब्रह्मांड का सिर्फ पाँच परसेंट है। जी हाँ, सिर्फ पाँच परसेंट, और बाकी का नाइन्टी फाइव परसेंट तो डार्क एनर्जी और डार्क मैटर है। इसलिए तो डार्क एनर्जी को किंग ऑफ the universe भी कहा जाता है। Dark matter 26.8 percent, ordinary matter 4.9 और डार्क एनर्जी 68.3 परसेंट है इस ब्रह्मांड में। Number five, the expanding universe. Scientist ने हमेशा से ही इस universe की लेंथ को फाइंड करने की कोशिश की है और अब हमें यह पता है कि universe लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ एक्सपैंड हो रहा है। जी हाँ, लाइट की स्पीड से भी ज़्यादा तेज़ एक्सपैंड हो रहा है। यह मेरी पहली यूट्यूब वीडियो थी। अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना। Thanks for.